जय हिंद दोस्तों, इंडिया में इस साल क्रिप्टो को लेकर बहुत से अपडेट्स देखने मिल रहे हैं और ऐसे में अब हमें क्रिप्टो से होने वाली इनकम को या क्रिप्टो में किए गए ट्रांजैक्शन को income tax filing में दिखाना मैंडेटरी है। बट income tax file करते समय आपके पास आपके क्रिप्टो अकाउंट का Profit And Loss Statement या फिर कैपिटल गेन रिपोर्ट जैसे कुछ डिटेल्स होना जरूरी होता है। तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि अगर आपका अकाउंट Binance पर है तो आप Binance के प्लेटफॉर्म पर कहां से ये रिपोर्ट डाउनलोड कर सकते हो और आपको किन किन रिपोर्ट को सबमिट करना होगा इनकम टैक्स फाइल करते समय। बट उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, because मैं ऐसी ही यूजफुल इन्फॉर्मेशन आप लोगों के लिए लाते रहता हूं। तो इसके लिए आपको Binance के वेब पोर्टल को लॉगिन कर लेना है, because ये सर्विस आपको Binance के मोबाइल एप्लीकेशन पर नहीं मिलने वाली। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमने Binance का वेब पोर्टल यहाँ पर लॉगिन कर लिया है। अब हमें यहाँ पर जो सबसे पहली और सबसे इंपॉर्टेंट जो रिपोर्ट है वो है P2P report. तो वो हमें मिलेगी, ट्रेड के सेक्शन में आ जाना है, then P2P के ऊपर क्लिक कर लेना है। नया पेज आपके सामने ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ पर राइट साइड में आपको ऑर्डर्स का ऑप्शन मिल जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करते ही ये आपको फिर से नए पेज पर ले जाएगा। यहाँ पर तीन चीजें आपको दिखाई देंगी, processing, all orders and last option है Profit And Loss Statement का। तो हमें यहाँ पर Profit And Loss Statement के ऊपर क्लिक कर लेना है। क्लिक करते ही आपके सामने कुछ ऑप्शंस आ जाएंगे, जैसे कि कॉइन, तो इसे आपको ऑल कॉइन्स ही सिलेक्ट रखना है। Then type में बाय एंड सेल को सिलेक्टेड रखना है। Then यहाँ पर आपको डेट रेंज मिल जाती है, तो हमें यहाँ पर पिछले लास्ट फाइनेंशियल ईयर का डेटा चाहिए, तो हमें यहाँ पर सबसे पहले डेट सेलेक्ट कर लेना है। तो हम लोग इसे कर लेंगे मार्च 2023 एंड स्टार्टिंग डेट हम लोग यहाँ पर कर लेंगे अप्रैल 2022 और सर्च के ऊपर क्लिक कर लेंगे। इतना करते ही आपके सामने डेटा आ जाएगा, टोटल Profit And Loss आपके सामने दिखने लगेगा। अब ये P2P report जो है वो बताता क्या है एक्चुअल में? ये P2P report आपको ये बताता है कि आपने अपने Binance के अकाउंट में किसी पर्टिकुलर फाइनेंशियल ईयर में कितने पैसे डिपॉजिट किए और कितने पैसे वहां से विड्रॉल किए। एट ए टाइम अभी के समय में Binance पर फंड डिपॉजिट करने के लिए इंडियन यूजर्स को सिर्फ और सिर्फ एक ही ऑप्शन है, वो है P2P, means peer to peer. अब हमारे केस में यहाँ पर आप देख सकते हो कि मैंने पूरे फाइनेंशियल ईयर में यहाँ पर सिर्फ एक बार ही डिपॉजिट किया है और लगभग 10 से 11 बार यहाँ पर विड्रॉल किया है। वो इसलिए क्योंकि मैंने इस फाइनेंशियल ईयर में बहुत कम फंड डिपॉजिट किया और लास्ट फाइनेंशियल ईयर में मैंने जो डिपॉजिट किया था उसे इस फाइनेंशियल ईयर में मैंने प्रॉफिट के साथ यहाँ पर विड्रॉल किया है। तो मान लीजिए कि अगर आपने लास्ट फाइनेंशियल ईयर में 1 लाख का डिपॉजिट किया है और इस फाइनेंशियल ईयर में आपको वो टोटल इन्वेस्टमेंट बढ़कर 1.5 लाख हो गया है और आपने 1.5 लाख रुपए यहाँ से विड्रॉल कर लिया इस फाइनेंशियल ईयर में, तो टोटल जो आपका प्रॉफिट होगा वो 50,000 होगा और आपको जो इनकम टैक्स देना होगा वो 50,000 के बेसिस पर ही देना होगा। अब इस P2P report के अलावा आपको दो रिपोर्ट और चाहिए होती है जो टैक्स फाइल करते समय आपको जरूरी है, या फिर आपका सीए आपसे डिमांड कर सकता है उन रिपोर्ट्स की। तो उसके लिए आपको यहाँ पर प्रोफाइल सेक्शन में आकर वॉलेट पर आ जाना है। देन यहाँ पर ट्रांजैक्शन हिस्ट्री का एक ऑप्शन मिल जाएगा, इसके ऊपर क्लिक कर लेना है। क्लिक करते ही नया पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें दी हुई है, यहाँ पर हमें कोई छेड़छाड़ नहीं करनी है। राइट साइड में राइट कॉर्नर में आपको यहाँ पर जनरेट ऑल स्टेटमेंट्स का ऑप्शन मिल जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करते ही एक पॉपअप विंडो आपके सामने ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ पर सबसे जो पहला ऑप्शन है टाइम का, उसके ऊपर आपको क्लिक करके कस्टमाइज के ऊपर क्लिक कर देना है। देन आपको यहाँ पर फाइनेंशियल ईयर वाइज आपको अपना डेट सेलेक्ट कर लेना है एंड देन कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देना है। इतना करते ही आपके सामने नीचे में यहाँ जनरेट रिपोर्ट का ऑप्शन आने लगेगा। तो जनरेट के ऊपर जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपकी जो रिक्वेस्ट है इस रिपोर्ट को जनरेट करने की वो Binance के पास चले जाएगी और कुछ ही देर में एक से दो घंटों के अंदर ये रिपोर्ट आपके सामने जनरेट होके आ जाएगी, जिसे आप नीचे में यहाँ से डाउनलोड के ऊपर क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा जो लास्ट रिपोर्ट है जो हमें चाहिए होती है टैक्स फाइलिंग के लिए वो है अकाउंट स्टेटमेंट की। तो अकाउंट स्टेटमेंट का ऑप्शन आपको यहीं से दिख जाएगा लेफ्ट कॉर्नर में, इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। अकाउंट स्टेटमेंट की डिटेल आपको ये दिखाती है कि एक पर्टिकुलर फाइनेंशियल ईयर के एंड में आपके पोर्टफोलियो में कौन-कौन से कॉइन थे, जिससे आपके ट्रांजैक्शन हिस्ट्री की जो रिपोर्ट थी उससे आपके पोर्टफोलियो की होल्डिंग को मैच किया जा सके। और इन तीनों ही रिपोर्ट को मैच कर कर आपका जो सीए है आपकी टैक्स फाइलिंग करता है। तो आई होप कि आप लोगों को ये सारी चीजें क्लियर हो गई होगी कि कौन-कौन सी रिपोर्ट आपको रिक्वायर्ड होगी इनकम टैक्स फाइल करते समय। अगर आप जानकार हैं income tax filing को लेकर तो आप इसे खुद भी फाइल कर सकते हैं, अदरवाइज मैं सजेस्ट करूंगा कि आप अपने सीए से एक बार कंसल्ट कर लें। आज के वीडियो में फिलहाल इतना ही। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।